वेलकम बैक तो मैं चैनल करियर पॉइंट फो यू और आथ कि इस वीडियो के जो टॉपिक होने वाला वो तीन होने वाला एक क्या जो ऑफर लेटर हमारा सच में एकस्पायर हो जाता है कि नहीं हो जाता है एक सेकेंड है कि क्या हम अपना अप्लिकेशन स्टेटस में क्या प्रोसेस में हैं ठीक है कब तक ऑफर लेटर आने की चांसेज है इसके बारे बात करेंगे थर्ड और काफी इंपॉर्टन वाला कि हमें सिलेक्शन में आ गया है तो कब तक जॉइनिंग होगी ठीक है तो यह तिन टॉपिक होने वाले हैं सब पर मैं अपनी एक राय वेगरा दूँगा और आपको भी पता लग जाए क्योंकि मुझे अपना प्रोसेस पता है मुझे कितना टाइम लगा तो इससे आपको भी एक आडिया मिल जाएगा कि हमें कितना लग सकता है तो सारी चीज़ें मैं आपको वन बाई बताने वाला हूं लेकिन उससे पहले अगर आप अगर लेकिया हो तो आपको नोटििटेशन में ठीक है। ओलेडी हमने बहुत सारी कंपने इससे रेलेटमिलेटन अगर किसी था की छोटीस छोटी अपडेट ही क्यों ना हो अगर हमने लेकिया यह तो video जरूर मना है ऐलेडी हमने बहुत सारी video कवर रखी चाहिए वो और। और इसके इलावा भी नामने मैं पर्टिकुलर्ली प्रेलिस्ट बना रखे हैं ताकि आप कोई इश्यू अगरा ना हो जैसे देख सकते हो टैक महिंदर आप जिमेनाइक कोपनिस एंड विप्रो जो हो असेंचर टीस इस इंफोसिस तो आप एक बहुत रूज जरूर हो ना वो कैसे हम चेक करती है वैसे off campus hiring में ज़्यादा मैंटन नहीं करता है बट काफी लोग नो कॉश्चन होता है क्या अगर हमारा green process है और एंच प्रोसेस है ऐसा कुछ सीन होता था ना मैं जब मैं स्टार्ट में था था तो काफी सर्च करता था बाइट टाइम आपको रिलाइज होगा कि यह चीज़ ज्यादा में करती है कि मेरा जो यह आप देख पालो रिव्यू इन प्रोग्रेस था उसके बाद अच्छानकी तुरंती मन्दखी ना यह प्रोछेस था ब्रोग्रेस था उसके बाद यह चेंज हुआ प्रोग्रेस हुआ तो पहले मैं आपको वहां ले चलता हूं कहां से आप यह चेक करते हैं वहां पर आपने क्या करना यह देखो क्या लेकिन आपने career.infosys.com तो यहां पर जैसे ही जाओगे आपको जाने के बाद आपको क्या भरना है अपना email address जिससे भी आपने survey form फिल किया था ना online test से वह फिल करोगे ना तो और forget password आप जाना वहां से आपना password setup कर लेना तो आप मैं अपना आपको कर लिया हमने login करने के बाद यह जो आता है process तो यहां पर देख सकते हो यह है यहां पर देख सकते हो तो मैंने मेरे मैंने जो इसाम दिया था तेस नॉमबर दो जार बाइस को ठीक है और यहां एक चीज बताओ ना यह जिद्धर अप्राइड के प्रोग्रेस प्रोग्रेस पने कर वह था मैंने चौ अटाइस क्या मोलते हैं नौ फरवरी को मेरा online इंटर्व्य हो गया नौ फरवरी से लेके इनवीस फरवरी तक प्रोशेस था ठीक है उसके बाद यह चेंज हुआ अठा रहा है उन्वीस फरवरी को प्रोग्रेस में और उसके डस से पंदरा दिनों के बाद आफ़र रिलीज हुआ ठीक है तो मैंने आपको बता भी दिया कि आपने कैसे इसमें लॉग इन करना है क्या चीज़ें इंपोर्टन है और कितना टाइम लगता है आपका प्रोशेस से प्रोग्रेस जाने में आप प्रोग्रेस से ओफर लेटर रिलीज होने में ठीक है यह बात रही हमारी application status की तो अब आत अगर आपको सबसे latest one is सबसे oldest तो आपका मार्च वाला ठीक है मार्च से लेकर वी तक आराउंड हो चुके 8 मही में ठीक है तो 8 मही नहीं का जो सीन है तो आपको पता ही होगा जिनकी मार्च में सेलेक्शन में आ चुका जिनको ठीक है उनकी जोइनिंग दिसमबर में स्टार अगर अगर ऐसा ही सीन चला तो क्या मता आपके लिए भी आ जाए ठीक है और सबसे इंपॉर्टन कोशित के आते हैं जो काफी लोग आपको बता है डीफॉर्मेंट हो गया जब उनकी जोइनिंग सेप्टेंबर से चली गई यह जनवरी में ठीक है और वह उनकी जो जोइनि दू हो सकता नहीं है बाकि मैंने आपको सब कुछ बता दिया ठीक है अगर आपने अपने अप्लिकेशन स्टेटस करना है तो कैसे शक्रवाष ना जब क्या किया मतलब की उसपे घ्रशी यह इंक सस्क्राइब एफार ने बहुद है तो विड़िया है पर उचींक्राइब क Have a nice day, bye-bye.